मैं हूं अल्फी और आप देख रहे हैं Tatkal News Live. बरेली के एतमाद मिल्लत काउंसिल प्रमुख मौलाना तौकीर रज़ा खान ने कहा कि जुल्म और ज़्यादती की हद हो गई है। अगर हुकूमत दंगा फसाद कराना चाहती है तो हम तैयार हैं। शुक्रवार को बिहारीपुरा करोलान स्थित संगठन के एक पदाधिकारी के आवास पर मौलाना मीडिया से रूबरू हुए। उन्होंने कहा कि हमें बहुत छेड़ा गया है, अब छेड़ेंगे तो छोड़ेंगे नहीं। उन्होंने विश्व हिंदू परिषद और बजरंग दल पर पाबंदी लगाने की मांग भी की। मौलाना ने कहा कि प्रदर्शन में आ रहे उनके समर्थकों को जगह जगह रोका गया, उनमें खौफ पैदा करने की कोशिश की गई। ये जुल्म और ज़्यादती है। हम गिरफ्तारी का ऐलान कर हुकूमत को ये दिखाना चाहते थे कि हमें परेशान ना करो, हमारे सब्र का लावा फटेगा तो ठीक नहीं होगा। ये प्रदर्शन भी इसीलिए था कि प्रेशर कुकर की तरह जो गैस भर चुकी है उसे बाईपास कर दिया जाए। हमने एक सेफ्टी वॉल का काम किया है क्योंकि हम अमन चाहते हैं। मौलाना ने कहा कि मुसलमानों से नफरत क्यों करते हो? हिंदुस्तान के रंग में मुसलमान बसा हुआ है, नसों से खून खींच दोगे तो बचेगा क्या? मौलाना ने कहा कि उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने देखा कि मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुजरात में दंगा कराया, वो प्रधानमंत्री बन गए, इसीलिए धामी भी सोच रहा है कि वो भी प्रधानमंत्री बन जाए। वहाँ जिन लोगों का नुकसान हुआ है उसकी भरपाई धामी की संपत्ति से की जाए। सुप्रीम कोर्ट को बुलडोज़र के खिलाफ स्वतः संज्ञान लेना चाहिए। देश में अमन बनाए रखना है तो बुलडोज़र को रोकना ज़रूरी है। मौलाना तौकीर ने कहा कि प्रशासन हुकूमत के दबाव में काम कर रहा है। बाबरी मस्जिद पर फैसला आस्था के आधार पर दिया गया था। ज्ञानवापी में पूजा की इजाज़त दी गई। आस्था की बात है तो हम ज्ञानवापी मस्जिद और मथुरा की ईदगाह देने के लिए तैयार है, लेकिन पहले मानसरोवर को चीन से आज़ाद कराए, वो भी पहले भारत का ही हिस्सा था। हम भी साथ चलने के लिए तैयार है। मौलाना ने कहा कि बेईमानी के खिलाफ न्याय मिलने तक हमारा आंदोलन जारी रहेगा। अब पूरे हिंदुस्तान में होगा। कमज़ोर समझकर हमें नुकसान न पहुंचाया जाए, हम इसका मुकाबला करेंगे।